आप रमाहिने निकलते हैं यूपी में कई निताओं ने लगाई थी बड़ी बड़ी रहलियां मैं कहते हूँ कि प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने एक एक दिन में तीन तीन चाचा जगों पर रहलियां की थी अमिक्षा भी मौजूद रहे थे लेकिन कुछ शौकिंग रुजान जो है अभी के सामने आ रहे हैं बल्कुल केके शर्मा जी वो सवाल एक बार फिर से दोरा देता हूँ मैं लेकिन इस बड़ी ख़बर से जोड़ करके आप जबाब उमेश घोर्मोडी जी हमारे साथ जुड़के शर्मा जी मैं लोटूंगा आपके पास उमेश घोर्मोडी जी बीजेपी के कैंडिडेट्स लीड कर रहे हैं चालिस सीटों पर मध्यप्रदेश और चटीस गड़ की मैनत सफल होती नजर आ रही है जी निशित तोर पे मध्यप्रदेश में भी और चटीस गड़ में हमने सभी की सभी सीटों का लक्ष रखा था और जिस प्रकार से मध्यप्रदेश के रूजहान आ रहे हैं मैं समस्ता हूँ कि 2003-04 से जो 2004 के लोकसबा चुना हुए थे उस ट्रेन को बरकरार रखते हुए मध्यप्रदेश ने आज 24 के अंदर भी उसी प्रकार से आगे बढ़ रहा है और अगर मध्यप्रदेश की बात कर लूँ तो फिर मैं 36 गड़ में आऊंगा जो 2004 के अंदर में जो 40% ओट सेरिंग थी और वो करमबद तरीके से लोकसबा चुनाओं में बढ़ती गई वो 43% हुई वो 54% हुई फिर 15% हुई और उस ट्रेन को बरकरार रखते हुए जो रोज़ानों में 29 की 29 सीटे मध्यप्रदेश के अंदर में दिखर रही है मुझको लगता है कि सारी सीटे हम मध्यप्रदेश में जीत रहे हैं और 36 गड़ की अगर मैं बात कर लूँ तो बीते चुनाओं में हम लगवग 50% ओट सेरिंग के साथ 9 सीटों को जीता था हमने और 36 गड़ का एक ट्रेंड रहा है हमेशा से हम 9-10 सीटे जीतते रहे हैं और इसलिए जनता का जनता पर हमको विश्वास है और इसी विश्वास के साथ हमने सभी 11 की 11 लोग सबसीटों का लक्ष रहते हुए एक लक्ष तै करके चुनाओं हमने लड़ा है और मुझे पूरा विश्वास है कि जब यह अंतिम परिणाम आएंगे अभी एक सीट में हम पीशे दिख रहे हैं और एक सीट कॉर्बा की हो सकती है मैं पूछना चाहूंगी संतोष जी से हमारे साथ जुड़े हुए संतोष जी क्या लगता है आपको एक सीट कॉर्बा की हो सकती है जोचना म रिजल्ट के अंतिम सीटी कि ठीक है पीछे चल रहे हैं मैं यह मानने को मान रहा हूं आप दिखा रहे हैं पीछे चल रहे हैं लेकिन यही ट्रेंड आखरी तक जारी रहेगा मुझे इसकी बिल्कुल उम्मीन नी मुझे लगता है कि कॉंग्रेस पाटी वहां पर काफी सीट जीतेगी और मध्यप्रदेश में भी जिस प्रकार से 29-0 का भी आख़ा सामने आ रहा है यह क्यों प्रारंभिक रुजान है जब अंतिम आख़ा आएगा तो मैं समझता हूं यहां पर अच्छा प्रदर्शन कॉंग्रेस करेगी और जिसके कारण अभी जो टोटल जो आख़ सीटे प्लस करती हैं तो अभी कुछ भी हो सकता है कुछ भी कहने की स्थिती में नहीं है बहुत कस्मकस का चुनाव है हमें अंतिम नतिजों का इंतजार करना चाहिए के के शर्मा जी भी जोड़े के के शर्मा जी आगया, यहां तो संतोज जी कह रहे हैं कि अभी भाई, रोजान भी जो आ रहे हैं, परिणाम तर काफी चेंजेज़ दिखाई देंगे, आप क्या कहेंगे, आपको क्या लगता है, क्यूंकि 25 की बात करे तो 10 시टे बीज़ेपी करने के मामले में भाजपा बहुत आगे रहे चार सो में उल्जा करके यदि 272 के आखड़े को पार करते हैं पुरानी स्थिति में आते हैं तब भी सरकार कि नोटा को 83,000 वोट मिले है तो ये नोटा का जो प्रचार कॉंग्रेस पार्टी संतोज जी किया था वो नोटा आगे बड़ता हुआ नजर आ रहा है अलाकि ये किसी को मिलेगा नहीं लेकिन संतोज जी जो कैंपेनिंग कॉंग्रेस ने की थी अक्षे कांती बाम और कि इंदवर की जनता में एक आक्रोश था कि जिस प्रकार अक्षाइबम को भारती जनता पार्टी ने अपने डट्री ट्रिक्स के चलते पार्टी में शामिल कराया तो उन पर 307 का मुकदमा डाल कर उससे पूरे इंदवर में आक्रोश था कि इस तरह से लोकतंतर की हत्या न कि आपको लग रहा है कि यह सही है कि 83,000 वोट्स नोटा को अगर जा रहे हैं तो यह लोकतंतर के लिए कैसी बात होगी है लोकतंतर के लिए तो किसी लिहाद से यह सही नहीं है लेकिन लोगों के राय को आप रोक भी नहीं सकते को कि उसमें आप क्या बंदिस लगाएंगे जिनको माल लीजे मन में है कि नहीं हम किसी पार्टी को नहीं देंगे लेकिन यह संकेत ठीक नहीं है अब किसी को दीजिए दीजिए जरूर बोट कास्ट करना बहुत जरूरी है अब जिस पार्टी को दे रहें दीजिए देना बहुत जरूरी है और यह हमारा एक धर्म भी बन दूरदर्शन पर आता था महाभारत उसमें एक एपिसोड हमने देखा जिसमें कि चीर हरन का एपिसोड था उसमें बड़े बड़े योद्धा बैठे हुए थे वो नोटा में थे वो ना हा कर रहे थे ना कर रहे थे ना वो कौरवों की तरफ थे ना वो पांडवों की तरफ लेकिन यहाँ जो नोटा इंडेड्यूस किया गया था चुनावायो की तरफ से उसका मकसद यह था कि लोग कम से कम वोट करने आए जो यह बहाना बनाते हैं कि हमें तो कोई कैंडिडेट पसंद नहीं उसलिए शायद नोटा था लेकिन अगर किसी प्रचार की वज़े से य पॉलिटिकल पार्टी को करना चाहिए यह कॉंग्रेस बीजेपी जितने भी हैं सब क्योंकि भिस्म पितामा बनने क्या बसकता नहीं है क्योंकि भिस्म पितामा बनेंगे तो चीरहरन होगा और महाभारत होगा कहते हैं कि जबी भिस्म पितामा ने निरना लिया होता और एक बल मतब युवावस्था का निरने बिस्म पितामा ने ऐसा निरने लिया कि आज हम सब उस महा भारत को देखते हैं सुनते हैं और उदारन देते हैं ये बिल्कुल सटिक आपका उदारन है तिके उमेश जी उमेश जी तिरासी अजार वोट नोटा पे पड़ गए इंद भाव मुझको लगता है कि जिस प्रकार के हालात कॉंग्रेस के रहे और केवल हम इंद और का जिकर क्यों कर रहे हैं सूरत के अंदर में भी क्या हुआ और जिस प्रकार से चुनावा योग ने भी उसमेर निरने लिया और रह गई बात नोटा की तो नोटा निश्चित तोर पर ए कि एक स्वतंत्रता भी होनी चाहिए और यह लोगतंत्र की खुपसूरती है कि यदि कोई भी कैंडिडेट मद्दाता को उनकी भावना के अनुरूप नहीं लग रहा है तो जनता अपना एक कड़ा मैसेज देने के लिए यहाँ पर स्वतंत्र है और अगर यहाँ पर इंद कॉंग्रेस पर उसने खुद विश्वास नहीं किया और वही स्थिती गुजरात के अंदर में भी हमको देखने मिली तो कॉंग्रेस को पहले अपने आपको देखना चाहिए कि भाईया धूल कहां लगा हुआ है वह आईना पोच रहे हैं तो कॉंग्रेस अपना भी आपना अलग आ रही है एक्जिट पोल सट के देखिए अब आपको दिखाते हैं लोकसभा चुनाव दोहजाद चौबिस में एंडिये को 294 सीटे जाते दिख रही हैं इंडिया गटबंदन 239 और अधर 20-30 काफी डिफ्रेंट बिलकु और अंशिका चुकि हम जिस बात का जिक्र कर इंडिये यहां पर 294 सीटों के साथ अभी लीड कर रही है लेकिन 239 सीटे आएंडिया यह गटबंदन को मिलना भी यह भारती जनता पार्टी के नेताओं के दावों को थोड़ा भी दरकिनार कर रहा है जिसकी उम्मीद मुझे लग रहा है कि एंडिये के किसी बड़े नेत अगर हम दाओं को भी छोड़ दे तो फिर 272 का बहुमत का आकड़ा तो एंडिये पार करती नजर आ रही है यहां पर इंडिया की बात करें तो 239 है लेकिन कॉंपरिटेशन काफी टफ है उत्तरप्रदीश और महरास्टर की बिलकुल और चुकिए अगर यहां पर एंडिये को और सीट्स नहीं मिलती है तो भी यह सरकार बनाने की स्थिति में रहेगी और मेखाने से बड़ी खबार कॉंग्रेस की तुरा में जी देखे सीटों पर सपष्ट नतीजे आने भी शुरू हो गए है और आपको बतातें कि स्वालेंग में जहां अब रिजल्ट आया है वो रिजल्ट दिखा रहा है न्यूज 18 पर ये सबसे पहला नतीजा जो घोशित रूप से नतीजा आ चुका और कॉंग्रेस पालिटी के कैंड़ेंट जीत गए हैं बिलकुए बहुत बड़ी काबर इस वकी बतारें न्यूज 18 पर पहला नतीजा आ चुका है और पहले नतीजे में कौन जीता कौन हारा मिघाले के तूरा से देखिए अगा था के संग्मा जो की हारी है इसके अलावा जीता